ऐसे एक बेहन है अब दी कैलाश बेहन करते गांदे नदल में गुजरात में आज भी है कहाने आप पूस सकते हो तो वो अर्ण पड़ी है पड़ी लिखे नहीं तो संतर में जाहिकूर में सेंटर में थी दो चार बेहने के साथ रहें थी सब बाखी बेहन में उसको सदा के जले ये पड़ी लिखी नहीं एए और आप के तो बाबा के कमरे में बेढ़ती जी रोज बतन बाबा मुझ्जे आप पड़ाते हो तो बाबा ने उसको आसंकल पाया अच्छी सभेरे सभेरे चार बजे पैन आप तेलसल लेकर किताब लेकर बाबा के कमरे में बैठना जैनिपूर में अंडरग्राउंड नीचे बाबा का कबड़ा है तो सबसे जल्दी जल्दी उठी पेपर और पेन लेटर के बेट लेए जैसे साकार में बाबा ऐसे बाबा उतर के आया हाथ पकड़ा लिखाना सिखाया इतना दो ती चब लिखें कोई नहीं है आज मुद्ली सुनाती है, लेटर लिखती है जैसे किसने सिखाया कहानी नी आज भी जीवी थे आज भी जीवी थे गजराव में साइट ग्यांदी नगल में कैलाश पेंटर है कहान पहाड़ी की है हिमाचल में तो नाव चलाती थी छूटी सी बच्ची थी तो अन्पढ भग्वान सिखाकता है कहाँ नर्ग वार्भ इस धर्थी पर आकर कैसे कि सुना कर्म करता है कौट करता है तब कहा करम कराव औहा कैसे करता है समझ में आया है कौन करेता फगवान सुनता है प्रोची कि अधरे peיחy नहीं सुनता है लेकिन किसका सुनता है सच्ची है दिल पर सहंओर और चि ई सच्चा दिल मना जिसके दिल में बुध्धी में किसी के प्रती बद्दे के भावना गलत भावना बावना गलत ने सब भगवान के बच्चे है हाँ कोई दुख देता है कोई पैसा लेता देता नहीं तो भी भगवान के बच्चे भगवान इनका कर जाएं गोरू इनको सब बुद्धि ले दो ये खराब है, उनको सजा मिलने चाहें, ऐसा बद दुआ ने देता है, ऐसे सच्चे दिल पर भगवान राजी हो जता है, उनका सुनता है, उनके मदद करने के लिए भगवान आते है, तो भगवान के वैल्ली क्या है? क्यों आप सो इदार आके बैठे हो, किसके लिए बैठे ह क्यों जाते हैं इतना सबरे से जवट करता है? जमान चुरूरत है, बाबा मदद है.